Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. हम पढ़ने वाले हैं आज 21 जनवरी 2023 का करंट अफेयर। करंट अफेयर की शुरुआत हम आज के थॉट से करते हैं। आज का थॉट है, आपकी ज़िंदगी आपके हाथ में है, किसी और का इंतज़ार मत करिए और आगे बढ़ते जाइए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा किस देश के साथ पहला संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट का आयोजन कहाँ पर आयोजित होगा? तो देखिए ये क्या है, ये एक संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास है जिसका नाम है साइक्लोन फर्स्ट। इसका आयोजन किया जा रहा है किस देश के साथ? मिस्र के साथ। अब बात मिस्र की आई है तो आपको पता होना चाहिए कि जो मिस्र के राष्ट्रपति हैं वो कौन है? अब्दुल फतेह अल सीसी। और 2023 में जो अभी 26 जनवरी का समारोह होने वाला है गणतंत्र दिवस का, उसके जो मुख्य अतिथि हैं वो हैं अब्दुल फतेह अल सीसी। इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। अब बात मिस्र की आई है तो आपको पता होना चाहिए कि जो कोप 27 का आयोजन किया गया था उसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? मिस्र में हुआ था। मिस्र में नील नदी है तो मिस्र को क्या कहा जाता है? मिस्र का वरदान किस नदी को कहा जाता है? तो नील नदी को मिस्र का वरदान कहा जाता है। इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड पता होना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भारत द्वारा सह प्रायोजित कौन से संकल्प को अपनाया है? तो देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा जो कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक महत्वपूर्ण अंग है, इसने भारत के सह सहयोजित सह प्रायोजित मतलब जिसमें संयुक्त राष्ट्र महासभा और भारत मिलकर काम करने वाला है, उसके लिए जो संकल्प अपनाया है वो है लोकतंत्र के लिए शिक्षा। देखिए लोकतंत्र क्या है तो अब्राहम लिंकन जी ने कहा है कि जनता द्वारा जनता के लिए जनता द्वारा जो कानून बनता है वही लोकतंत्र है। तो यहाँ पर भारत ने शिक्षा के लिए क्या-क्या काम किए हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले तो शिक्षा को, एजुकेशन को फंडामेंटल राइट के अंतर्गत शामिल किया गया है। आर्टिकल 21 ए जो छियासीवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 था उसके तहत जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, मतलब जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं उनके तहत भी जो 11वें नंबर का मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था वो शिक्षा को जोड़ा गया था। और राइट टू एजुकेशन जो शिक्षा का अधिकार है वो भी 2009 के द्वारा क्या है मिला हुआ है। और अभी जो शिक्षा मंत्रालय का नाम बदल के, मतलब पहले जो मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय था तो एजुकेशन मिनिस्ट्री को सेपरेटली बनाया गया है, जिसके प्रमुख कौन है वर्तमान में? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में आपको पता होगा घोषणा हुई है, जो कि कस्तूरी रंगन समिति की कमेटी की अध्यक्षता में बनी है। तो ये इतने फैक्ट आपको एजुकेशन से रिलेटेड पता होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका नगर परिषद की सदस्य बनने वाली पहली अश्वेत भारतीय मूल की महिला कौन बनी है? तो ये है जनानी रामचंद्रन, इनका नाम है और ये समलैंगिक पहली अश्वेत भारतीय मूल की महिला बनी है और कहाँ पर नगर परिषद की अध्यक्ष बनी है। तो आपको याद रखना है इनका नाम। अब बात समलैंगिकता की आई है तो जो होमोसेक्सुअलिटी है उसको सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल जो धारा 377 है इसके तहत पहले ही अपराध माना जाता था, लेकिन इसमें क्या किया गया, संशोधन किया गया। ये अमेंडमेंट किस केस के द्वारा किया गया था तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो जो नवतेज कौर केस था उसके तहत धारा 377 के तहत समलैंगिकता को अपराध नहीं माना जाएगा। और जो निजता का अधिकार है, right to privacy, right to privacy का जो केस आया था वो किस केस से आया था, तो वो पुट्टास्वामी केस था, तो ये आपको पता होना चाहिए। और संविधान में जो संशोधन करने का प्रावधान है, ये प्रोसेस हमने कहाँ से अपनाई है, तो ये हमने साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से अपनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फितूर, आपने सुना होगा फितूर जो है कई गानों में भी यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर वो वाला फितूर नहीं है। यहाँ पर ये अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फितूर 2023 का कौन सा संस्करण मैड्रिड में आयोजित हो रहा है? आप जानते हैं कि जो मैड्रिड स्पेन जैसे देश हैं वो क्या है, वहाँ पर टूरिज्म काफ़ी, वहाँ की जो इकोनॉमी है वो टूरिज्म बेस्ड है। वहाँ पर देश विदेश के पर्यटक जाते हैं घूमने के लिए। तो कोविड नाइन्टीन के दौर में दो सालों में, तीन सालों में पिछले जो टूरिज्म है वो काफ़ी इफेक्ट हुआ है और टूरिज्म से जो देशों की अर्थव्यवस्था चल रही थी उनको काफ़ी नकारात्मक रूप से प्रभाव पड़ा है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला है जो स्पेन की राजधानी है मैड्रिड, वहाँ पर क्या हो रहा है, आयोजित किया जा रहा है। तो ये कौन से नंबर का संस्करण है, ये फोर्टी थर्ड नंबर का संस्करण है, 18 से 22 जनवरी को होगा। और इसका उद्देश्य यही है कि पर्यटन को बढ़ावा देना। कोविड नाइन्टीन के पहले जिस तरीके से पर्यटक आते थे, अब भी उसी तरीके से यहाँ पर टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा दिया जाएगा। बात स्पेन की आई है तो आपको पता होना चाहिए एक बहुत ही टेनिस के महान खिलाड़ी हैं राफेल नडाल। इनका संबंध किस देश से है? इनका संबंध स्पेन से है और इन्होंने कितने ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं ये? 22। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि India the Modi question documentary किसके द्वारा जारी की गई है? तो ये बीबीसी, आपको बीबीसी का फुल फॉर्म बताना है। काफ़ी चर्चा में रहा है, काफ़ी विवाद में रहा है ये मुद्दा। देखिए क्या हुआ है कि जो 2002 के अंतर्गत गुजरात में जो दंगे हुए थे, तो 2002 में आपको पता होगा गुजरात में जो दंगे हुए थे उस टाइम पर जो गुजरात के गुजरात के जो मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री के पद पर कौन थे? वो पीएम जो वर्तमान में मोदी जी हैं, वो क्या थे? 2002 के समय में गुजरात के मुख्यमंत्री थे। और उसी दौरान क्या हुआ था, गुजरात में दंगे हुए थे, जिसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो ब्लेम था वो मोदी जी के ऊपर लगाया जा रहा था कि कहीं ना कहीं उनकी लापरवाही थी। लेकिन ये मामला अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको मतलब बोला है कि नहीं, इसमें उनका कोई हाथ नहीं था। तो जो बीबीसी ने ये डॉक्यूमेंट्री पब्लिश की है, तो ये क्या है, ये ब्रिटेन का एक प्रसारण प्रसारण का ही आप चैनल बोल सकते हैं इसको। जिस तरीके से हमारे यहाँ पे न्यूज़ चैनल पब्लिश होते हैं तो बीबीसी इस तरीके से डॉक्यूमेंट्री निकालता है। तो उन, उसमें मोदी जी की जो छवि है, जो भारत की छवि है, वो काफ़ी नकारात्मक दिखाई गई है और उसमें कुछ ऐसे चीज़ों को दिखाया गया है जो कि भारत के लोकतंत्र को डायरेक्टली क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। तो अभी विदेश मंत्रालय जो है, विदेश मंत्रालय ने इसका काफ़ी विरोध किया है। तो विरोध के दौरान जो उसका फर्स्ट पार्ट है वो आपको अब यूट्यूब पे भी नहीं मिलेगा क्योंकि उसको डिलीट किया गया है। लेकिन बीबीसी का कहना है कि जो सेकंड पार्ट है वो रिलीज़ करेगी, अब आपको जो विरोध करना है आप करते रहिए। तो काफ़ी चर्चा में रहा है ये क्वेश्चन, तो आपसे पूछा जा सकता है कि India the Modi question documentary किस देश के द्वारा रिलीज़ की गई है, तो ये बीबीसी कहाँ का है, ब्रिटेन का है। ये यूके का राष्ट्रीय प्रसारण चैनल है, इसमें 2002 के दंगों के बारे में बताया गया है। तो विदेश मंत्रालय ने क्या बोला है, विदेश मंत्रालय का कहना है कि भारतीय लोकतंत्र की भावना के खिलाफ है, इसलिए हम इस डॉक्यूमेंट्री का विरोध करते हैं। फिर सत्रहवीं एसर 2022 की रिपोर्ट जारी हुई है। इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य शिक्षा का महामारी पर प्रभाव। ये एक प्रथम फाउंडेशन है जो इसको रिलीज़ करता है। तो इसमें ये बताया गया है कि शिक्षा किस तरीके से महामारी के कारण प्रभावित होती है और इसका उद्देश्य यही रखा गया है कि क्वालिटी एजुकेशन को बढ़ावा दिया जाएगा। अब देखिए, टाटा बोइंग एरोस्पेस ने पहली बार भारतीय सेना के लिए कौन सा हेलीकॉप्टर डिलीवर किया है। देखिए ये क्या है, टाटा आप जानते हैं कि ये भारतीय कंपनी है और जो बोइंग है ये अमेरिका की एरोस्पेस की कंपनी है जो हेलीकॉप्टर वगैरह बनाती है। आपने सुना होगा बोइंग के बहुत सारे ऐसे हेलीकॉप्टर हैं जो काफ़ी चर्चा में रहते हैं। तो टाटा और बोइंग दोनों कंपनी ने मिलकर एक ज्वाइंट एडवेंचर किया है, जिसमें क्या है कि एरोस्पेस ने पहली बार भारतीय सेना के लिए हेलीकॉप्टर डिलीवर किए हैं। बाईस बाईस हेलीकॉप्टर हैं और इनका क्या नाम है, A H sixty four Apache. तो ये अपाचे कहाँ कहाँ पर बनेगा, मतलब ये बोइंग कंपनी बनाएगी अमेरिका में। तो टाटा और बोइंग कंपनी के बीच में A H sixty four Apache को लेकर टाई अप हुआ है। आपसे पूछा जा सकता है कि अपाचे का संबंध किस देश से है, तो याद रखिएगा अमेरिका से है और बोइंग कंपनी का संबंध भी अमेरिका से है। जो प्रचंड हेलीकॉप्टर है वो कैसा हेलीकॉप्टर था, तो वो हल्का लड़ाकू विमान हेलीकॉप्टर था। इतने फैक्ट आपको पता होने चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की किस राष्ट्रीय उद्यान में दुर्लभ नारंगी रंग की चमगादड़ की प्रजाति देखी गई है? अब यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होना चाहिए कि ये कोई बड़ी बात थोड़ी ना है कि कोई चमगादड़ देखी गई है तो उसे हम इस तरीके से करंट अफेयर में डिस्कस कर रहे हैं। बट देखिए, हमने जनरली वैसे तो मुझे नहीं लगता सब सभी लोगों ने चमगादड़ को देखा भी होगा क्योंकि ये बहुत रेयर अब देखने मिलती है, लेकिन फिर भी आपने देखी होगी तो काले रंग की चमगादड़ देखी होगी। ये नारंगी रंग की चमगादड़ है जो काफ़ी विलुप्त प्राय जनजाति के अंतर्गत आती है और ये भारत में देखने नहीं मिलती है। लेकिन जो नेशनल पार्क है कांगेर घाटी नेशनल पार्क, जो कहाँ आता है, छत्तीसगढ़ में आता है, यहाँ पर इसे देखा गया है। ये काफ़ी चर्चा में रही है और इसे किस नाम से जाना जाता है, फ्लाइंग फॉक्स के नाम से जाना जाता है। देखिए, जब भी कोई विलुप्त प्राय प्रजाति से रिलेटेड कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आता है तो यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछता है, तो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। छात्राओं को 60 दिन के लिए मातृत्व अवकाश देने की घोषणा की गई है। देखिए, अभी तक आपने देखा होगा कि जो मातृत्व अवकाश है वो जनरली माताओं को दिया जाता था, मतलब जिन लड़कियों की शादी हो जाती थी और जब वो माँ बनती थी तब उनको मातृत्व अवकाश दिया जाता था। लेकिन अब केरल गवर्नमेंट की पहल है कि ये छात्राओं को, मतलब जो बालिकाएं हैं उनको 60 दिन के लिए मातृत्व अवकाश दिया जाएगा। और ये कब दिया जाएगा और क्यों दिया जाएगा, तो मासिक धर्म एवं मातृत्व अवकाश, ये मासिक धर्म को लेकर है क्योंकि जब पीरियड्स के दिनों में काफ़ी दिक्कत होती है, काफ़ी दर्द होता है, तो ऐसा केरल गवर्नमेंट का कहना है कि जो शारीरिक और मानसिक एक तरीके से दबाव रहता है वो इन दिनों में रहता है। तो जो केरल गवर्नमेंट है उसने 7 दिन की मातृत्व अवकाश की घोषणा की है। काफ़ी अच्छी पहल है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 8वें वैज्ञानिका विज्ञान साहित्य महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये 8वां विज्ञान साहित्य समारोह हो रहा है, कहाँ पर हो रहा है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में हो रहा है। अभी मध्य प्रदेश काफ़ी चर्चा में है। आप ये मत सोचिएगा कि यहाँ पर mppatwari का एग्ज़ाम हो रहा है इसलिए मध्य प्रदेश चर्चा में है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो ये तो खैर है ही बहुत बड़ा, 17 लाख से अधिक फॉर्म भर चुके हैं। आप अपनी तैयारी का स्तर बहुत चरम सीमा पर ले आइए क्योंकि ये काफ़ी टफ कंपटीशन है। लेकिन कोई नहीं, अगर आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो बेड़ा पार ज़रूर हो जाएगा। आ, हाँ, हम बात कर रहे थे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में क्यों चर्चा में रहा? क्योंकि अभी 9 जनवरी को यहाँ पर राष्ट्रीय प्रवासी दिवस सम्मेलन का आयोजन किया गया, जो कहाँ पर हुआ था? इंदौर में हुआ था। तो इसको भी आपको याद रखिएगा। और जो भी मध्य प्रदेश से रिलेटेड करंट अफेयर है वो आप vidyashri Academy की कम्युनिटी में जाकर ज़रूर चेक करिए। वहाँ पर आपके लिए बहुत सारे क्विजेस रहते हैं और उसके अतिरिक्त बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी न्यूज़ एनालिसिस रहता है वो भी मैं वहाँ पर डाल देती हूँ। तो आप एक बार कम्युनिटी में जाकर ज़रूर चेक करिएगा।
फिर आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो है, कल ही हमने ये डिस्कस किया किया था कि न्यूजीलैंड की जो पीएम थी वो एक महिला थी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। आपको उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। चलिए, ये तो आज का करंट अफेयर था। हम कल का करंट अफेयर क्विकली रिवाइज करते हैं। एससीओ शंघाई सहयोग संगठन ने 2023 का शिखर सम्मेलन कहाँ पर होने वाला है? हमारे प्यारे भारत में होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रांड फाइनेंस की वैश्विक आईटी ब्रॉड सूची 2023 के अनुसार भारत में कौन सी आईटी कंपनी शीर्ष थर्ड में आई है? तो जो सेकंड और थर्ड रैंक आया है वो इंडियन कंपनी का है, सेकंड रैंक पर टीसीएस है और थर्ड पर इन्फोसिस है। फिर कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पहली बार महिला अध्यक्ष बनी है मिनोचे शाफिक, इनका नाम याद रखिएगा। फिर तीन ट्रिलियन अनलॉक की पहल के द्वारा the giving to amplify earth action की शुरुआत कहाँ पर की गई है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा की गई है। ये सब कल का करंट अफेयर है, इसीलिए हम क्विकली रिवाइज कर रहे हैं। ये क्वेश्चन नहीं बताऊंगी क्योंकि यही आंसर है आज के क्वेश्चन का। एमएसएन ग्रुप द्वारा पहली बार कैंसर की पाल पाल्वोसिक्लिब को लॉन्च किया गया है। ये एक जेनेरिक दवा है कैंसर की, तो ये किस कैंसर की दवा है? तो ये ब्रेस्ट कैंसर की दवा है। कैंसर क्या होता है? तो जो अनियमित कोशिकाओं की वृद्धि होती है, कोशिकाओं में अनकंट्रोल ग्रोथ होती है, उसे ही कैंसर कहा जाता है और कैंसर की स्टडी ऑन्कोलॉजी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नमस्ते वर्ल्ड खिलौना ब्रांड कहाँ से लॉन्च किया गया? तो हैदराबाद से लॉन्च किया गया था। पूरी तरीके से ई गवर्नेंस मोड से शिफ्ट होने वाला देश का पहला यूटी कौन सा बना है? जम्मू एवं कश्मीर। आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख को कब सेपरेट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु बैंक सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार किस बैंक को मिला है? तो तमिलनाडु का मर्केंटाइल बैंक है, जिसको सबसे स्मॉलेस्ट लघु बैंक का बेस्ट कैटेगरी में पुरस्कार मिला है। हाल ही में जो कवि थे नीलमणि फूकन, उनका निधन हो गया है। उनका संबंध किस राज्य से है? तो उनका संबंध असम से था। और जो 56 नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार था, ज्ञानपीठ पुरस्कार था, वो नीलमणि फूकन जी को मिला था। मैंने कल आपसे क्वेश्चन पूछा था कि 2022 का जो जल प्रबंधन पुरस्कार है ये किस राज्य को मिला है? तो ये मिला है उत्तर प्रदेश। योगी आदित्यनाथ जी का जो प्रदेश है उत्तर प्रदेश, वहाँ पर क्या मिला है? उस राज्य को जल प्रबंधन पुरस्कार मिला है। तो ये आज का कल का करंट अफेयर था। I hope आपको ये करंट अफेयर की सीरीज़ अच्छी लग रही होगी। अगर आपको लगता है कि आपके लिए थोड़ा बहुत भी इन्फॉर्मेटिव है तो please like, share and subscribe. Thank you so much. खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।